हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं मृत्युंजय आप सभी का स्वागत करता हूं Gyan Niti के यूट्यूब क्लासेस में। यहां हम आपको SSC CGL से रिलेटेड प्रीलिम्स का क्लास पढ़ा रहे थे, जिसमें कि पीछे जो है जितने भी टाइप के क्वेश्चंस आए हैं प्रीलिम्स में, प्रीवियस ईयर्स में, उसको हम यहाँ आपको बेसिक तरीका और उसके साथ साथ उसके कंसेप्ट भी आपको रिवाइज करवा रहे थे। तो चलिए आज का क्लास हम स्टार्ट करते हैं। ओके, तो हम देखते हैं पहला क्वेश्चन। आपको पहला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, ये दिया हुआ है। देखिए आपको इसमें कह क्या रहा है पहले वो देखते हैं। कह रहा है कि chord A B and C D of a circle intersect at point P inside the circle. मतलब कोई एक सर्किल है मान लो, ठीक है, इसमें ए बी है, आ, ये मान लो ए बी, ए और बी, और एक और है सी डी, सी और डी, ये इंटरसेक्ट कर रहा है पी पे इनसाइड the circle. अब आपको क्या बोल रहा है, देखिए ए बी बराबर आपको दे दिया, ये ए बी बराबर दे दिया है दस, और ए पी बराबर देखिए ए बी बराबर कितना है दस, और ए पी बराबर कितना है चार। तो अगर ये चार है, पूरा ए बी अगर दस है तो ये कितना हो जाएगा छः। फिर बोल रहा है पी सी बराबर, पी सी देखिए यहाँ है पी सी ये हो गया, ठीक है, पी सी बराबर फाइव, और फिर बोल रहा है कि सी डी बताइए कितना होगा, सी डी मतलब ये टोटल। तो पहले हम ये अगर निकाल लें एक्स तो हमको ये पता चल जाएगा कि सी डी बराबर क्या होगा। अगर मैं यहाँ पर आपको थोड़ा सा चीज़ समझाना चाहता हूँ, अगर इसको आप मिला दें, अब गौर से देखना हम क्या बता रहे हैं, ठीक है, फॉर्मूला से पहले आपको थोड़ा सा बताना चाहते हैं। आप जानते हो कोई भी कॉर्ड तो ये लेंथ थीटा और ये थीटा बराबर होंगे, और ये, ये एंगल और ये एंगल बराबर होगा। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि अगर कोई यहाँ कॉर्ड है तो जो जितना एंगल यहाँ बनाएगा उतना ही ये यहाँ भी बनाएगा। ये चीज़ आपको समझना है, ठीक है, ये सर्कल का प्रॉपर्टी है, और क्यों ऐसा होता है वो हम बाद में जिक्र करेंगे। तो कुल मिला के आप यहाँ देख लिए कि ये भी थीटा है, ये भी थीटा, ये भी अल्फ़ा और ये भी मान लीजिए अल्फ़ा या बीटा जो भी है। तो ये दोनों ट्रायंगल आप क्या हो गया आपस में, ये वाला और ये दोनों ट्रायंगल आपस में क्या हो गया, सिमिलर हो गया। सिमिलर हो गया तो क्या होता है, थीटा के सामने वाला चार बाय, समझिए थीटा के सामने, इधर थीटा के सामने कौन है, एक्स, तो चार बाय एक्स बराबर। अब इस एंगल के सामने क्या है, सॉरी थीटा के सामने देख रहे थे, अब इस एंगल के सामने क्या है पाँच, और इस एंगल के सामने क्या है छः। क्लियर हुआ, समझ में आया आपको? तो अगर इसको आप देखोगे सही से तो चार इंटू छः बराबर फाइव इंटू एक्स, इस फॉर्मूला को आप ध्यान रखना। मतलब यहाँ अगर मैं देखूँ तो चार इंटू छः, चार इंटू छः, मतलब आपको कहना है कि A P into P B बराबर क्या होता है, C P into P D. ये चीज़, ये फॉर्मूला आपको हमेशा अपने अंदर में क्या करना है, ध्यान रखना है। तो छः चौके कितना हो जाएगा, चौबीस बटे पाँच बराबर एक्स। तो पाँच से काटेंगे तो कितना बार कटेगा, पाँच चौक बीस, पाँच अट्ठे चालीस, फोर पॉइंट एट। अब हमसे पूछा क्या है, देखो आपसे पूछा है सी डी, क्या पूछा है, सी डी। तो सी डी कितना हो जाएगा आप बताओ, सी डी हो जाएगा आपका C P plus P D. C P आपका पाँच था और अभी पी डी कितना आ गया आपका, यही तो एक्स माने थे पी डी को, ठीक है। तो ये हो गया फोर पॉइंट एट, दोनों मिले क्या हो गया पाँच चार नौ पॉइंट आठ। क्लियर हुआ। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके, ये हम आपको पहले ही बताए हैं और आज इसलिए बता रहे हैं क्योंकि ये बार-बार आता रहता है ताकि आप मिस ना हो, ठीक है। देखिए, a train without stoppage travel with an speed of 80 kilometre without stoppage, मतलब स्पीड जो है विदाउट स्टॉपेज की मैं बात करूं तो 80 किलोमीटर पर आवर है, ठीक है। And it travels with an average speed of 64 kilometre, ठीक है। और विथ स्टॉपेज वो कैसे चल रहा है, विदाउट स्टॉपेज है और विथ स्टॉपेज कितना है इसका, चौंसठ किलोमीटर पर आवर। तब पूछ रहा है कि for how many minutes does the train stop on average per hour. तो कह रहा है कितना मिनट जो है एक आवर में वो ट्रेन रुकी होगी। तो अगर हमको ये निकालना है ना एवरेज पर आवर, तो क्या कैसे निकालेंगे, ठीक है। तो मिनट पर आवर कितना देर के लिए वो रुका होगा, ओके। तो ये क्या करना है, तो आपको दोनों को पहले डिफरेंस करना है, अस्सी में से चौंसठ किया बाय आपको विदाउट स्टॉपेज वाला से क्या करना है, उस वाले स्पीड से इसको डिवाइड कर देना है। तो विदाउट स्टॉपेज वाला कौन सा है, अस्सी, इसको अस्सी कर दो इंटू, चूँकि आवर में मिनट के बारे में बोला है तो आवर में तो चेक करेंगे नहीं, तो मिनट में ही एक आवर में कितना मिनट होता है, साठ मिनट। अब देखो अस्सी में से चौंसठ गया, सोलह बटे अस्सी इंटू साठ, सोलह पच्चे अस्सी, पाँच से काटोगे तो पाँच से काटोगे तो कितना बार, बारह। तो आपका आंसर क्या हो गया, बारह मिनट पर आवर, बारह मिनट पर आवर ये क्या हुआ है, ये ट्रेन रुकी है, मतलब हर एक घंटे में ये बारह मिनट के लिए रुकी है और फिर चली है। तो इस तरह से इसका मतलब हुआ, तब जाके इसका स्पीड कितना आया है, चौंसठ किलोमीटर पर आवर, और रुकी है इसलिए स्पीड क्या हो गया, घट गया। क्लियर हुआ। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब जो हम नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं पहले उसको बताते हैं आपको। ऐसा क्वेश्चन दो तीन तरीके से आता है। देखो पहला चीज़ क्या है यहाँ समझना है कि यहाँ आप एक चीज़ देखना, पहला चीज़ तो ये है कि दो article are sold for rupees nine sixty two each, मतलब कि पहला आर्टिकल की बात करूँ या दूसरा आर्टिकल की बात करूँ, तो एसपी अगर कहूँ तो इसका भी नौ सौ बासठ था और ये भी नौ सौ बासठ था, मतलब ये भी बिका है नौ सौ बासठ में, दूसरा भी नौ सौ बासठ में। तो कह रहा है on one the seller gains thirty percent, तो पहले वाले पे उसको थर्टी परसेंट का लाभ हुआ है, profit, and other he loses छब्बीस परसेंट, दूसरे में छब्बीस परसेंट लूज हुआ है। तब कह रहा है what is his overall gain और loss percentage nearest to one decimal places. तो कह रहा है उसका ओवरऑल जो है ना लॉस और गेन बताना है। ओके, तो आप एक चीज़ समझना, हम सीपी की बात करते हैं, ध्यान देना सीपी, ठीक है। सीपी हम मान लेते हैं सौ एक्स, ओके, इसका मान लेते हैं सीपी सौ वाई, सेकेंड वाले का पहला और दूसरा। तो अब बताओ एसपी इसके हिसाब से क्या होना चाहिए, अगर सौ एक्स है, थर्टी परसेंट का इसको क्या हुआ है, गेन हुआ है, तो सौ एक्स का थर्टी परसेंट थर्टी, मतलब कुल मिला के इसका एसपी क्या हो गया एक सौ तीस एक्स, कोई दिक्कत नहीं ना। इसका अर्थ कितना हो गया बताओ, माइनस छब्बीस परसेंट, छब्बीस परसेंट इसको लॉस हुआ है, तो ये हो जाएगा चौहत्तर वाई, कोई प्रॉब्लम। लेकिन ये दोनों एसपी दोनों नाइन सिक्सटी टू के ही बराबर है, ये भी नाइन सिक्सटी टू के ही बराबर है, ठीक है। हमको यहाँ कुल मिला के क्या निकालना है, आप अगर देखो तो हमको निकालना है सीपी, ठीक है, क्योंकि अगर दोनों का हम, क्योंकि ओवरऑल बोला है, देखो यहाँ पे ओवरऑल बोला है कि हमको परसेंटेज गेन या लॉस बताना है, तो अगर इसको देखो तो दो दूना चार, छः दूना बारह, दो बाकी उन्नीस, उन्नीस सौ छब्बीस रुपये उसका एसपी है दोनों का मिला के वन प्लस टू का। हमको भी या सीपी भी चाहिए हमको दोनों का मिला के, तभी तो हम पता कर पाएंगे ना कि क्या लॉस और क्या गेन हुआ। तो अगर यहाँ से देखोगे इसको, अगर यहाँ से कंपेयर करोगे तो हमको सौ एक्स का वैल्यू चाहिए, आपको एक सौ तीस का पता है, तो यहाँ से बताओ कि x बराबर क्या हो जाएगा, नौ सौ बासठ बटे एक सौ तीस, हमको चाहिए क्या सौ एक्स, तो इधर भी सौ से क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, जीरो से जीरो गया, देखो ये कटेगा, तिरछक तेरसते इक्यानवे, पाँच तिरछक बावन, तो सात सौ चालीस हो गया, मतलब ये सौ एक्स किसके बराबर हो गया सात सौ चालीस। इसी तरह से यहाँ भी हमको कंपेयर करना पड़ेगा कि y बराबर क्या हो जाएगा बताइए, नौ सौ बासठ बटे चौहत्तर, लेकिन हमको चाहिए सौ वाई, तो सौ कर देते हैं, ठीक है। अब देखो चौहत्तर से दो से सैंतीस, दो से करेंगे तो अड़तालीस और एक, सैंतीस से करूँगा तो सैंतीस से कहाँ है सैंतीस, सैंतीस तिया, तो कुल मिला के ये तेरह सौ रुपये हो गए। अब जब देखो सैंतीस तिया हो जाएगा ना एक सौ ग्यारह, तो अब यहाँ पर पता चल गया हमको कि दोनों का सीपी कितना था, इसका सात सौ चालीस था, इसका तेरह सौ, तो दोनों का सीपी मिला कितना हो जाएगा बताओ, जीरो चार तेरह सात बीस। तो अब सोचो कि सीपी, ये सीपी था फाइनल और ये है आपका एसपी, मैंने खरीदे ज़्यादा में थे और बेचे कम में है, तो हमको क्या हुआ है, तो यहाँ हुआ है आपको हानि। क्या हुआ है, हानि। तो हानि हुआ है तो परसेंटेज लॉस ही निकलेगा, है कि नहीं। अब इसको इसमें घटाओ उन्नीस सौ चौबीस को, तो आपको पता चला उन्नीस सौ चौबीस घटाएंगे तो सोलह यहाँ बच गया और बीस में से गया एक बच गया एक सौ सोलह, तो एक सौ सोलह ऊपर रख दो और सीपी से ही नीचे डिवाइड करेंगे क्योंकि हमको सीपी पे ही इसका लॉस पता करना है, तो परसेंटेज लॉस तो लिख ही लिए हैं, इंटू सौ कर लो, इसको जीरो जीरो काट देंगे। अब बताओ और कुछ कटेगा, तो अगर इसको काटोगे तो ये चार से कटेगा, देखो चार दूना आठ, चार नमा छत्तीस को चार पचे बीस, चार इकाई चार, तो कुल मिला के हो गया दो सौ नब्बे बटे इक्यावन। अब इसको भाग कर लो क्योंकि वन डेसिमल प्लेस तक बोला है आपको निकालने, तो दो सौ नब्बे तो पाँच बार में लगेगा, पाँच इकाई पाँच पचे पच्चीस, पचपन है तो पचपन पाँच साठ होता है तो पैंतीस, पॉइंट डालोगे तो जीरो, तो छः बार में सात बार सात इकाई सात, सात पचे पैंतीस, छः बार में आपको लगेगा, तो छः इकाई छः, छः पचे तीस, तो चौवालीस, लगभग में फाइव पॉइंट सेवन के आसपास ही आपका ये आंसर आएगा परसेंटेज। तो आप परसेंटेज लॉस कितने का हो गया, तो फाइव पॉइंट सेवन परसेंट का आपको क्या हो गया यहाँ पे लॉस हो गया। समझ में आया? एक क्या क्वेश्चन आता है, आप ध्यान देना, अगर यहाँ लिखा हुआ है थर्टी परसेंट गेन और थर्टी परसेंट लॉस भी थर्टी परसेंट होता, तब इसका ओवरऑल क्या होता है बताओ। आप समझे मेरी बात? अभी अलग अलग दिया हुआ था गेन और लॉस, लेकिन अगर ओवरऑल अगर दोनों गेन भी उतने परसेंट का लॉस भी उतने दे दे तो आप डायरेक्ट बोलना कि जो परसेंटेज जो लॉस हुआ है तो ओवरऑल आपको लॉस ही होगा, और वो कितने का होगा वो मैं बता देता हूँ, तीस इंटू तीस बटे सौ, जीरो जीरो कटा जीरो कटता तीन तिया नौ, तो नौ परसेंट का लॉस होता। अगर दोनों सेम होता तो डायरेक्ट आ जाता आंसर, लेकिन सेम नहीं है तो आपको ये प्रोसेस से आगे बढ़ना पड़ेगा। समझ गए? तो ठीक है, तो अब हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तो देखिए ये वाला क्वेश्चन है, यहाँ क्या बोल रहा है आप समझना, ठीक है। आपको बोल रहा है साइन स्क्वायर फोर्टी एट और ये साइन स्क्वायर फोर्टी टू। अब आप एक बात बताओ मुझे, ठीक है, ये फोर्टी एट डिग्री और ये फोर्टी टू डिग्री दोनों मिलके क्या हो जाएगा, नाइन्टी डिग्री, ठीक है। तो इसका अर्थ है कि इसको हम कन्वर्ट कर सकते हैं, और हम एक बात जानते हैं कि साइन नाइन्टी माइनस थीटा बराबर क्या होता है भाई, कॉस थीटा। तो क्या यहाँ इसको ऐसा नहीं लिख सकते हैं, sine square ninety degree minus forty two degree, तो ये क्या बन के आ जाएगा, cos square forty two degree plus sine square forty two degree, ठीक है। तो ये दोनों मिलके कितना हो जाएगा बताइए, तो cos square theta plus sine कितना होता है वन, ये वन हो गया, माइनस सेक स्क्वायर थीटा, ध्यान देना क्या है, सेक स्क्वायर थीटा है, तो सेक थर्टी डिग्री है, तो सेक थर्टी का अर्थ क्या होता है, वन बाय कॉस थर्टी, और कॉस थर्टी मतलब क्या होता है, sine sixty root three by two, तो ये हो जाएगा टू बाय रूट थ्री का होल स्क्वायर। जानते होंगे आप कॉस थर्टी है तो ये sine sixty root three by two हो जाएगा, तो टू बाय रूट थ्री का whole square plus tan sixty कितना होता है, रूट थ्री इसका स्क्वायर। अब आप देखो वन माइनस दो दूना चार बटे तीन प्लस तीन, अब इसको सॉल्व कर लो तो तीन और एक चार माइनस चार बटे तीन ही हो गया, ठीक है। तो चार तिया बारह में से चार गया आठ, आठ बटे तीन इसका क्या हो गया आंसर, या फिर कह सकते हैं टू टू बाय थ्री, ठीक है। ये फ्रैक्शन वैल्यू इसका हो जाएगा। समझ में आ रहा है आपको, ठीक है।
ओके, तो अब चलते हैं हम ये वाले क्वेश्चन पे, इसको कैसे करना है वो देखना। अब आपको पता है, बताइए यहाँ पे ए बी कितना है पाँच आठ और सी बी कितना है चार तीन, ठीक है। और आपको ए बी सी का रेशियो चाहिए, मतलब कुल मिला के दोनों में कॉमन क्या है, इस रेशियो और इस रेशियो में बी कॉमन है। यहाँ बी कितना है बताओ आठ, यहाँ बी कितना है बताओ तीन, है ना। तो दोनों में बराबर कर दो, तो इसको आप क्या कर दो थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, क्योंकि आप एक चीज़ बताओ दो बट्टे तीन को हम किसी से मल्टीप्लाई कर दें क्या उसके रेशियो में चेंज आएगा, तीन से दोनों तरफ करें तो कोई दिक्कत नहीं। तो इसको हम क्या कर दे रहे हैं आप समझना, ए इज टू बी बना लेते हैं, इसको तीन से मल्टीप्लाई कर देते हैं, जो इधर है तीन से यहाँ है तो इसको कर दो, और आठ है तो आठ से इधर कर दो, तीन से करेंगे तो पाँच तिया पंद्रह और आठ तिया चौबीस। इसको किससे करना है आप बताओ, आठ से, ठीक है। तो सी इज टू बी क्या हो जाएगा, आठ चौक बत्तीस और आठ तिया चौबीस। अब बताओ A is to B is to C. अब ऐसा इसलिए कर पा रहे हैं क्योंकि दोनों जगह बी सेम कर लिए, तब ए, ए और सी डायरेक्ट उतार सकते हैं। तो ए कितना आया यहाँ से देखो पंद्रह, ठीक है, और बी कितना आया चौबीस और सी कितना आया बत्तीस। क्लियर हुआ, ठीक है। एक तो ये तरीका है, दूसरा क्या तरीका है देखो आप ऐसे लिख लो, ए इज टू बी बराबर कितना था फाइव इज टू एट। अब बी इज टू सी बताओ कितना होगा, तो सी इज टू बी अगर चार इज टू थ्री है तो बी इज टू सी क्या हो जाएगा थ्री इज टू चार। क्लियर हुआ। अब देखो हमको निकालना क्या है ए बी सी। अब देखो ये कैसे आएगा, देखो अब ए चाहिए तो ए यहाँ से डायरेक्ट आ जाओ, पाँच तिया पंद्रह, क्लियर हुआ। अब बी चाहिए तो यहाँ से यहाँ बी आ जाओ, ऐसे करके आठ तिया चौबीस। और सी चाहिए तो सी ये है, लेकिन ऊपर से आना पड़ेगा ऑलवेज, तो आठ चौक बत्तीस, यही डायरेक्ट आ गया पंद्रह चौबीस और बत्तीस। तो होप आपको आज का वीडियो हमारा बड़ा अच्छा लगा होगा, इसमें आपको बहुत कुछ सीखने को मिला और वही क्वेश्चन हम कर रहे हैं जो आगे एग्जाम्स में आते हैं। तो हम मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में और अच्छे क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। आप लोग सभी अपना ध्यान रखिए। ओके।